हाय गाइस, मैं सृजल मिश्रा एक नए वीडियो में आप सभी से फिर से मिलने के लिए आई हूँ। आपको पता है आज अब हम आपको हिंदी व्याकरण के रस, छंद और अलंकार के बारे में एकदम डीपली और डिटेल में बताएँगे। आज का हमारा टॉपिक है अलंकार। इसके बाद हम रस के बारे में और इससे के बाद वाली वीडियो में हम छंद के बारे में आपको डिटेल में बताएँगे। आज का हमारा वीडियो है अलंकार। तो आज हम अलंकार के बारे में एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। आप हमारी वीडियो को लाइक करिए और आपको अच्छा लगे तो और भी ज़्यादा शेयर करिए और आप अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिंदी, इंग्लिश या किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपका डाउट क्लियर करने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। सो अब हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए। सो गाइस, अलंकार, हमारा ये टॉपिक क्या चल रहा है, अलंकार। तो हम अलंकार पढ़ने से पहले सबसे पहले हम ये जानेंगे कि अलंकार क्या होता है। तो आपको ऊपर दिख रहा होगा अलंकार। अलंकार किसे कहते हैं? अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? गहना या आभूषण। कोई ऐसी चीज़ जो क्या करे, पहनने से इंसान या फिर काव्य, मतलब जो भी हम काव्य पढ़ते हैं, जैसे कि कोई दोहा हो गया, सोरठा हो गया, चौपाई हो गया, छंद हो गया, जो कुछ भी है उसको जब हम पढ़ते हैं तो उसकी शोभा में चार चाँद लगाने के लिए जिस चीज़ का प्रयोग होता है उसे ही हम अलंकार कहते हैं। ये तो हमारी भाषा में, नॉर्मली भाषा में अलंकार की एक परिभाषा हुई, लेकिन अगर हम किताबी भाषा में पढ़े तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को क्या हम अलंकार कहते हैं। काव्य की शोभा, जैसे अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है गहना या आभूषण। अलंकार पहनने से मनुष्य की शोभा में चार चाँद लग जाते हैं। उसी प्रकार काव्य, काव्य जो हमारा होता है उसकी शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को हम क्या कहते हैं, अलंकार कहते हैं। अलंकार के प्रधान रूप से अलंकार के दो भेद माने जाते हैं। पहला होता है शब्दा और दूसरा होता है अर्था, ठीक है। पहला अलंकार होता है शब्दा और दूसरा होता है अर्था। शब्द, शब्दालंकार जिसके शब्दों के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो उसे हम शब्दालंकार कहते हैं। क्लियर? जिसके शब्द के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो। एग्जाम्पल that में देखिए, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए जग जग या पाही बौराए। कनक कनक, इसका शब्द क्या है? कनक मतलब हो गया एक धतूरा, ये क्या है? शब्द के ही माध्यम से चमत्कार उत्पन्न कर रहा है, इसीलिए ये शब्दालंकार की कैटेगरी में आएगा। और हमारा सेकंड है अर्थालंकार, जहाँ काव्य के अर्थगत चमत्कार उत्पन्न होता है, मतलब जिसके काव्य के अर्थ में चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ अर्थालंकार होता है। जैसे चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल, इसके चरण और कमल से कोई चमत्कार उत्पन्न नहीं हो रहा, लेकिन अगर हम इसका अर्थ निकालें तो चरण किसका है? श्री कृष्ण का है, और कमल क्या है? कमल के समान है, तब इसके अर्थ के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न होगा, न कि कनक कनक के शब्द के माध्यम से की तरह सब शब्द के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न होगा, ठीक है। तो अब हम शब्दालंकार के तीन भेद हैं, हम उनको डीपली एकदम अच्छे से डिटेल में आपको बताते हैं, ठीक है।
सो गाइस, शब्द अलंकार में पहला हमारा क्या आता है? अनुप्रास। अनुप्रास का मतलब होता है जो बार बार आए, ठीक है। अनुप्रासन जो सबसे पहला होता है वही। और अनुप्रास देखो परिभाषा, वर्डों की आवृत्ति को अनुप्रास अलंकार। वर्ड मतलब चाहे वो क्या होते हैं, वर्ड में शब्द अर्थ कुछ भी हो सकते हैं, जब बार बार आए तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, अनुप्रास अलंकार कहते हैं। जहाँ समान वर्णों की बार बार क्या हो, आवृत्ति हो, अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। जैसे तरनी, तनुजा, तट, तमाल, तरुवर बहु छाए। जैसे यहाँ पे त त त त त त हर एक में आया है, तो यहाँ पे क्या है, त वाले शब्द का बहुत बार से प्रयोग, बहुत बार प्रयोग हुआ है। तो जब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार, मतलब दो या दो से अधिक क्या, बार बार आए, कोई शब्द, कोई वर्ड या अक्षर बार बार आए तो वहाँ पे अनुप्रास अलंकार होता है। सेकंड है रघुपति राघव राजा राम, इसमें र र र र र र शब्द बार बार आया है, तो उसके हिसाब से ये क्या हो गया, ये हमारा हो गया अनुप्रास अलंकार। और कुछ सॉन्ग्स भी अनुप्रास अलंकार पे बने हैं, जैसे कि चंदा चमके चमचम चीखे जो गन्ना चोर, चीटी चाटे चीनी चटोरी चीनी घोर, ये सब क्या है, ये सब भी हमारे अनुप्रास अलंकार के उदाहरण है। अब हम सेकंड देखते हैं यमक अलंकार। सेकंड हमारा यमक है, लेकिन इससे पहले हम आपको जो हमारे ये अनुप्रास अलंकार है उसके कुछ भेद है वो भी आपको हम बता देते हैं, ठीक है। पहले आप भेद देख लीजिए, उसके बाद हम यमक अलंकार आपको पढ़ाएंगे। इसके भेद में पहला हमारा है श्रोत्रानुप्रास। एक ही स्थान पे उच्चारित होने वाले वर्ण की आवृत्ति होती है, उसे हम क्या कहते हैं, श्रोत्रानुप्रास होते हैं। सेकंड हमारा है वृत्तानुप्रास। समान वर्ण की अनेक बार आवृत्ति, जब एक ही समान वर्ण बार बार आए तो वहाँ पे वृत्तानुप्रास होता है। तीसरा हमारा है छेकानुप्रास। जब कोई वर्ण मात्र दो बार ही आए तो वो क्या होता है हमारा, छेकानुप्रास होता है। और फोर्थ हमारा है लाटानुप्रास। शब्द व अर्थ की आवृत्ति के बाद भी अन्वय के उपरांत भी अर्थ मिले तो वो हमारा लाटानुप्रास होता है। और लास्ट में क्या है, अत्यानुप्रास। अंत्यंत्यानुप्रास, शब्दों के अंत में समान की ध्वनि आवृत्ति हो तो वो हमारा अंत्य, मतलब हमारा जो अनुप्रास अलंकार है उसके छह भेद हैं, ठीक है। अब हम सेकंड देखते हैं यमक अलंकार, ठीक है। यमक एक शब्द शब्दालंकार है, यमक एक शब्दालंकार है। यमक का अर्थ होता है युग्म या जोड़ा, जिसमें भिन्न अर्थ के साथ किसी वर्ण अथवा शब्द की आवृत्ति हो ना। जब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार प्रयोग हो, ठीक है, तो वही क्या होता है हमारा यमक अलंकार। जैसे हमने आपको पहले उदाहरण बताया था कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकार, तो वो जो था वो भी यमक अलंकार का भी का ही एक उदाहरण है। और एक यहाँ पे उदाहरण दिया है, देख लीजिए, कहे कभी बेनी व्याल की चुराए लीनी बेनी, यहाँ पे दो बेनी है, कहे कभी बेनी, एक कवि है बेनी और दूसरा क्या है लीनी बेनी, और एक चुरा लिया जो सामान है उसने वो बेनी। तो यहाँ पे शब्द क्या है, एक ही शब्द दो बार आया है लेकिन दोनों का अर्थ अलग है। जब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार प्रयोग हो लेकिन तो हर बार अर्थ अलग हो तो वो हमारा यमक अलंकार होता है। अब अगला हमारा है श्लेष अलंकार, श्लेष अलंकार, ठीक है। श्लेष अलंकार देखते हैं। जब कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त होकर दो या दो से अधिक भिन्न अर्थ दे, श्लेष अलंकार कहता है। जब कोई शब्द का मतलब यहाँ पे है, जब कोई शब्द एक ही बार प्रयोग हो किंतु उसके एक से ज़्यादा अर्थ निकले तो वह हमारा क्या होता है, श्लेष अलंकार होता है। उदाहरण में यहाँ देखिए, सुबरन को ढूंढे फिरत कवि व्यभिचारी चोर। सुबरन मतलब सुंदर वर्ण को ढूंढते फिरते कौन है, कवि, व्यभिचारी और चोर। तीनों लोग क्या ढूंढते हैं, इसका अर्थ तीन, मतलब इसका अर्थ बहुत बड़ा है। तीन, एक तो इसका हम चोर के पक्ष में लेते हैं, दूसरा व्यभिचारी के और तीसरा हम कवि के पक्ष में लेते हैं। सुबरन मतलब सुंदर वर्ण या सुंदर चीज। व्यभिचारी मतलब पहला हमारा कवि से देखते हैं। कवि क्या करता है, हमेशा सुंदर शब्द खोजता है जिससे कि उसकी कविता क्या लगे, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगे। व्यभिचारी, कोई भी पुरुष हमेशा सुंदर स्त्री, मतलब एक नायक हमेशा सुंदर नायिका को ढूंढता है और उस काम को वो क्या करता है, पूरी निष्ठा, ईमानदारी और शांति से करता है, सुंदर से वर्णन करता है और सुंदर से उसके बारे में मतलब अच्छे से सोचता है। उसी प्रकार चोर, एक तीसरा चोर से, तो चोर भी हर एक काम को करने के लिए दस बार मतलब अच्छे से और एकांत में सुंदर से मतलब सोचता है कि कैसे किया जाए। तो ये हमारे तीनों अलंकार हो गए हैं। अब हम अर्थालंकार पे चलते हैं, ठीक है। सो गाइस, उपमा अलंकार। उपमा का अर्थ अर्थ है सादृश्य, समानता तथा तुल्यता। सादृश्यता, जो जी वस्तु है वो समानता, क्या इसमें समानता प्रकट की जाती है, और तुल्यता मतलब तुलना की जाती है। तो इसका हम परिभाषा देखते हैं। जहाँ पर उपमेय की उपमान से किसी समान धर्म के आधार पर समानता या तुलना की जाए वहाँ उपमा अलंकार होता है। इसका एक और परिभाषा है कि जब दो व्यक्ति या वस्तुओं में, जब व्यक्ति, दो व्यक्ति या वस्तुओं में अंतर होते हुए भी उनके गुण की समानता की जाए तो वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है, वहाँ पे उपमा अलंकार होता है। जैसे पछतावे की छाई सी तुम उदासी छा गई हो कौन, दुर्बलता की अगड़ाई सी अपराधिनी सी भई हो मौन। यहाँ पे भी किससे उसकी तुलना कर रहा है कि पछतावे की परछाई सी तुम हो गई हो और दुर्बलता की अंगड़ाई सी हो गई हो, मतलब तुम भय के कारण ऐसी अपराधन के समय कौन हो। और इसका एक और उदाहरण है पीपल पात सरिस मन डोला, मतलब पीपल के पत्ते के समान हमारा भी मन क्या है, हमेशा एक जगह स्थित नहीं रहता, ए, मतलब हमेशा डोलता रहता है। अगला हमारा अलंकार है रूपक अलंकार। रूपक देखते हैं, जहाँ उपमेय में उपमान का आभेद रहित आरोप हो वहाँ रूपक अलंकार होता है। रूपक अलंकार में उपमेय और उपमान की कोई भेद नहीं रहता, इसमें भेद कोई नहीं रहता, इसमें तो सिर्फ संभावना प्रकट की जाती है, समानता दिखलाया जाता है। लेकिन रूपक अलंकार में क्या करता है, आरोप लगाया जाता है, डायरेक्टली एग्जैक्टली जो चीज़ है वही बोल दी जाती है, ठीक है। तो रूपक अलंकार की हम आपको उदाहरण दिखाते हैं, ठीक है।
सो गाइस आप आपको दिख रहा है चरण कमल बंदो हरि राई। यहाँ पे श्री कृष्ण के जो चरण है वो कमल के समान है। वो क्या है? कमल के समान है। यही इस पे आरोप लगाया जा रहा है, आपको दिख रहा होगा। अब इसके बाद रूपक के बाद हमारा अगला कौन सा है? हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार। अब हम आपको उत्प्रेक्षा अलंकार पढ़ाते हैं। सो गाइस, उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा का अर्थ है किसी वस्तु के संभावित रूप की उत्प्रेक्षा करना। उपमेय अर्थात तथा मतलब अर्थात प्रस्तुत में उपमान अर्थात अप्रस्तुत की समानता की उत्प्रेक्षा ही अलंकार कहलाती है, ठीक है। जब यहाँ पे क्या होता है, जब उपमेय में उपमान का अप्रस्तुति की संभावना की जाए, मतलब आ, उपमेय में उपमान का संभावना प्रकट की जाए, ठीक है, तो वही क्या होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ संभावना प्रकट की जाती है। ये पता नहीं वो है या नहीं, ये क्लियर नहीं है, लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ संभावना प्रकट की जाती है, तो वही हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। इसका उदाहरण हमारा है, सोहत ओढ़े पीठ पतु श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आपत्ति पड़ियो प्रभात। तो यहाँ पे क्या की गई है, संभावना प्रकट की गई है कि श्री कृष्ण का जो वस्त्र है कैसा है, श्री कृष्ण का वस्त्र सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात। श्री कृष्ण जब अपने ऊपर पीले रंग का वस्त्र धारण करते हैं तो वह वस्त्र ऐसा शोभित हो रहा हो, होता है मानो नीलमणि शैल, मतलब नीलमणि पर्वत पर क्या हो, सूर्य की पीली धूप पड़ रही हो। चौथा हमारा है क्या, भ्रांतिमान अलंकार, ठीक है। अब हम भ्रांतिमान अलंकार पढ़ेंगे। जब उपमेय को भ्रम के कारण उपमान समझ लिया जाता है तब वहाँ भ्रांतिमान अलंकार होता है, ठीक है। दूसरे शब्दों में कहें तो इस अलंकार में उपमेय और उपमान का धो धोखा होता है, ठीक है। इसमें उसको वो समझ लिया जाए तो वही हमारा भ्रांतिमान अलंकार होता है। जैसे नाक की मोती अधर की क्रांति से, बीज दामिनी का समझ भ्रांति से, देख उसको ही हुआ सुख मौन सोच है अन्य सुख यह कौन। नाक की मोती अधर की क्रांति, उसके नाक की मोती और उसके अधर मतलब होठों की क्रांति को दिमी दाखिल का समझ कर भ्रांति से, उसको भ्रांति मतलब उसको भ्रम से समझकर वही वो मान लेता है, तो यही हमारा क्या होता है, भ्रांतिमान अलंकार होता है। अगला हमारा लास्ट है संदेह अलंकार। संदेह, जब किसी वस्तु में उसी के सदृश अन्य वस्तुओं का संदेह हो और सदृशता के कारण अनिश्चित अनिश्चित की मौन दशा हो तब वहाँ संदेह अलंकार होता है। संदेह मतलब ये इसमें संदेह प्रकट किया जाता है। जैसे कि उदाहरण देखिए, सारी बिच नारी है कि नारी बिच सारी है, सारी ही नारी है कि नारी ही की सारी है। मतलब यहाँ पे साड़ी है कि नारी, ये कहाँ का है, ये जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो वहाँ का है कि वो साड़ी खींचते जाते हैं खींचते जाते हैं मगर साड़ी ख़त्म ही नहीं होती। तो वही कहता है कि साड़ी बिच नारी है कि नारी बिच साड़ी है कि साड़ी बिच नारी है कि साड़ी बिच, वही कहते हैं कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की साड़ी है, ठीक है। सो I hope आपको अलंकार एकदम अच्छे से समझ में आया होगा। और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगली वीडियो हमारी रस पे होगी, ठीक है। आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं, धन्यवाद।